श्री रामकृष्ण देव के उपदेश, वचनामृत, पृष्ठ क्रमांक 935 परिच्छेद 116 श्री रामकृष्ण तथा अहंकार का त्याग। श्री रामकृष्ण की ज्ञान तथा भक्ति की अवस्था। श्री रामकृष्ण दक्षिणेश्वर के काली मंदिर में उसी परिचित कमरे में विश्राम कर रहे हैं। आज शनिवार है, तेरह जून अठारह जेठ की शुक्ला प्रतिपदा, जेठ की संक्रांति। दिन के तीन बजे होंगे। श्री रामकृष्ण भोजन के बाद तखत पर जरा विश्राम कर रहे हैं। एक पंडित जी ज़मीन पर चटाई पर बैठे हुए हैं। शोक से विह्वल एक ब्राह्मणी कमरे के उत्तर तरफ़ वाले दरवाजे के पास खड़ी हुई है। किशोरी भी है। मास्टर ने आकर प्रणाम किया। साथ में द्विज आदि है। अखिल बाबू के पड़ोसी भी बैठे हुए हैं। उनके साथ आसाम का एक लड़का अभी पहले पहल आया हुआ है। श्री रामकृष्ण कुछ अस्वस्थ हैं। गले में गिल्टी पड़ गई है। कुछ जुकाम भी हो गया है। उनकी गले की बीमारी बस यही से शुरू होती है। अधिक गर्मी पड़ने के कारण मास्टर का भी शरीर अस्वस्थ रहता है। श्री रामकृष्ण के दर्शन के लिए वे इधर लगातार दक्षिणेश्वर नहीं आ सके। श्री रामकृष्ण, यह लो, तुम तो आ गए। तुमने जो बेल भेजा था, वह बड़ा अच्छा था। तुम कैसे हो? मास्टर, जी, पहले से अब कुछ अच्छा हूँ। श्री रामकृष्ण, बड़ी गर्मी पड़ रही है। कुछ कुछ बर्फ़ खाया करो। गर्मी से मुझे भी बड़ा कष्ट हो रहा है। गर्मी में कुल्फी बर्फ़, यह सब बहुत खाया गया, इसीलिए गले में गिल्टी पड़ गई है। गले से बड़ी बदबू निकल रही है। माँ से मैंने कहा अच्छा कर दो, अब कुल्फी बर्फ़ न खाऊँगा। इसके बाद यह भी कहा है कि बर्फ़ न खाऊँगा। माँ से जब कह दिया है कि अब न खाऊँगा तो खाना अवश्य ही न होगा, परंतु एकाएक भूल भी ऐसी हो जाती है, परंतु जानते में भूल नहीं होने पाती। उस दिन गड़ुआ लेकर एक आदमी को झाऊ तल्ले की ओर आने के लिए मैंने कहा। उस समय वह जंगल गया था, इसलिए एक दूसरा आदमी ले आया। मैंने जंगल से आकर देखा, एक दूसरा ही आदमी गड़ुआ लिए हुए खड़ा था। अब क्या करूँ? हाथ में मिट्टी लगाए खड़ा रहा, जब तक उसी ने आकर पानी नहीं दिया। माता के पाद पद्मों में फूल चढ़ाकर जब मैं सब कुछ त्याग करने लगा, तब कहा, माँ, यह लो अपनी शुचिता और यह लो अशुचिता, यह लो अपना धर्म और यह लो अधर्म, यह लो अपना पाप और यह लो पुण्य, यह लो अपना भला और यह लो बुरा, मुझे शुद्धा भक्ति दो।
परंतु यह लो अपना सत्य और यह अपना असत्य, यह मैं नहीं कह सका। एक भक्त बर्फ़ ले आए हैं। श्री रामकृष्ण बार बार मास्टर से पूछ रहे हैं, क्यों जी, क्या खा लूँ? मास्टर ने विनयपूर्वक कहा तो आप माँ की आज्ञा बिना लिए न खाइए। श्री रामकृष्ण ने अंत में बर्फ़ नहीं खाई। श्री रामकृष्ण, शुचिता और अशुचिता का विचार भक्त के लिए है, ज्ञानी के लिए नहीं। विजय की सास ने कहा, मेरा क्या हुआ? अब भी तो मैं सबकी जूठन नहीं खा सकती। मैंने कहा, सबकी जूठन खाने ही से ज्ञान होता है। कुत्ते जो पाते हैं, वही खा लेते हैं। इसलिए क्या कुत्ते को बड़ा ज्ञानी कहेंगे? मास्टर से, मैं पाँच तरह की तरकारियाँ इसलिए खाया करता हूँ कि सब तरह की रुचि रहे। कहीं एक ही ढर्रे में पड़ गया तो इन्हें अर्थात भक्तों को छोड़ न देना पड़े। केशव सेन से मैंने कहा, और भी बढ़कर अगर बातचीत की जाएगी तो तुम्हारा यह दल फिर न रह जाएगा। ज्ञान की अवस्था में दल बल सब स्वप्नवत मिथ्या है। पक्षी का घोंसला अगर कोई जला देता है तो वह उड़ता फिरता है, आकाश में आश्रय लेता है। अगर देह, संसार यह सब मिथ्या भासित हो तो आत्मा समाधि मग्न हो जाती है। पहले मेरी ज्ञानी की अवस्था थी, आदमी अच्छे नहीं लगते थे। हाट खोला में एक ज्ञानी है अथवा अमुक स्थान पर एक भक्त है, इस तरह की बात मैं सुनता था। फिर कुछ दिन में सुनता वह तो गुजर गया, इसीलिए आदमी अच्छे नहीं लगते थे। फिर उन्होंने अर्थात जगदम्बा ने मन को उतारा, भक्ति और भक्तों में मन को लगा दिया। मास्टर अवाक है, श्री रामकृष्ण की अवस्थाओं के बदलने की बातें सुन रहे हैं। अब श्री रामकृष्ण यह बतला रहे हैं कि ईश्वर आदमी होकर क्यों अवतार लेते हैं। श्री रामकृष्ण मास्टर से, भगवान मनुष्य रूप में क्यों अवतार लेते हैं जानते हो? नरदेह के भीतर उनकी बातें सुनने को मिलती है, इसके भीतर उनका विलास है, इसके भीतर वे रसास्वादन करते हैं और अन्य सब भक्तों में उनका थोड़ा थोड़ा सा प्रकाश है। जैसे किसी चीज को खूब चूसने पर कुछ रस मिलता है अथवा फूल को चूसने पर कुछ मधु। मास्टर से, तुम यह बात समझे? मास्टर, जी हाँ, मैं खूब समझा। श्री रामकृष्ण द्विज के साथ बातचीत कर रहे हैं। द्विज की उम्र पंद्रह सोलह साल की है। उनके पिता ने अपना दूसरा विवाह किया है।
द्विज प्रायः मास्टर के साथ आया करते हैं। श्री रामकृष्ण उन पर स्नेह करते हैं। द्विज कह रहे हैं कि उनके पिता उन्हें दक्षिणेश्वर नहीं आने देते। श्री रामकृष्ण द्विज से, क्या तेरे भाई भी मुझे अवज्ञा की दृष्टि से देखते हैं? द्विज चुप है। मास्टर, संसार की कुछ ठोकरें खाने पर जिनमें कुछ अवज्ञा है, वह भी दूर हो जाएगी। श्री रामकृष्ण, विमाता है, धक्के तो मिलते ही होंगे। सब कुछ देर चुप रहे। श्री रामकृष्ण, मास्टर से, पूर्ण के साथ इसे तुम मिला क्यों नहीं देते? मास्टर, जी हाँ, मिला दूँगा। द्विज से, पानी हाटी जाना। श्री रामकृष्ण, हाँ, इसीलिए मैं सबसे कहा करता हूँ, इसे भेज देना, उसे भेज देना। मास्टर से, तुम जाओगे या नहीं? श्री रामकृष्ण पानीहाटी के महोत्सव में जाएँगे, इसीलिए भक्तों से वहाँ जाने की बात कह रहे हैं। मास्टर, जी हाँ, इच्छा तो है। श्री रामकृष्ण, बड़ी नाव किराए से ले ली जाएगी, वहाँ डावाडोल न होगी। गिरीश घोष क्या नहीं जाएगा? श्री रामकृष्ण एक दृष्टि से द्विज को देख रहे हैं। श्री रामकृष्ण, अच्छा, इतने लड़के हैं, उनमें यही आता है, यह क्यों? कहो, पहले का कुछ जरूर रहा होगा। मास्टर, जी हाँ। श्री रामकृष्ण, संस्कार, गत जन्म में कर्म किया हुआ है। अंतिम जन्म में मनुष्य सरल होता है, अंतिम जन्म में पागलपन का भाव रहता है। परंतु है यह उनकी इच्छा। उनकी हाँ से संसार के कुछ काम होते हैं और उनकी ना से होनहार भी बंद हो जाता है। इसीलिए तो आदमी को आशीर्वाद नहीं देना चाहिए। मनुष्य की इच्छा से कुछ नहीं होता, उन्हीं की इच्छा से हो जाता है। उस दिन मैं कप्तान के यहाँ गया था। देखा, रास्ते से कुछ लड़के जा रहे थे। वे सब एक खास तरह के थे। एक लड़के को मैंने देखा, उन्नीस या बीस साल की उम्र रही होगी। बाल सवारे हुए था, सीटी बजाता हुआ चला जा रहा था। कोई नगेंद्र क्षीरोद कहता हुआ जा रहा था। देखा, कोई तमोगुण में पड़ा हुआ है, बांसुरी बजा रहा है, उसी के कारण कुछ अहंकार हो गया है। द्विज से, जिसे ज्ञान हो गया है उसे निंदा की क्या परवाह है? उसकी बुद्धि कूटस्थ है। लोहार की निहाई जैसे उस पर कितनी ही चोट पड़ चुकी, परंतु उसका कहीं कुछ नहीं बिगड़ा।
मैंने अमुक के बाप को देखा, रास्ते से चला जा रहा था। मास्टर, बड़ा सरल आदमी है। श्री रामकृष्ण, परंतु आँखें लाल रहती हैं। श्री रामकृष्ण कप्तान के यहाँ गए हुए थे, वहीं की बातें कर रहे हैं। जो लड़के श्री रामकृष्ण के पास आते हैं, कप्तान ने उनकी निंदा की थी। हाजरा महाशय ने कप्तान के पास उनकी निंदा की होगी। श्री रामकृष्ण कप्तान से बातें हो रही थी। मैंने कहा, पुरुष और प्रकृति के सिवा और कुछ भी नहीं है। नारद ने कहा था, हे राम, जितने पुरुष देखते हो सब में तुम्हारा अंश है, और जितनी स्त्रियाँ देखते हो सब में सीता का अंश है। कप्तान को बड़ी प्रसन्नता हुई। उसने कहा, आप ही को यथार्थ बोध हुआ है। सब पुरुष राम के अंश से हुए, अतएव राम है, और सब स्त्रियाँ सीता के अंश से हुई, अतएव सीता है। फिर थोड़ी ही देर में वह लड़कों की निंदा करने लगा। कहा, वे लोग अंग्रेजी पढ़ते हैं, जो पाते हैं वही खाते हैं। वे लोग आपके पास सर्वदा जाते हैं, यह अच्छा नहीं, इससे आप पर बुरा प्रभाव पड़ सकता है। हाजरा ही एक सच्चा आदमी है। लड़कों को अपने पास अधिक आने जाने न दिया जाया कीजिए। पहले तो मैंने कहा, आते हैं, मैं क्या कहूँ। फिर मैंने उसे खूब सुनाया। उसकी लड़की हंसने लगी। मैंने कहा, जिसमें विषय बुद्धि है उससे ईश्वर बहुत दूर है। विषय बुद्धि अगर न रही तो ईश्वर उस आदमी की मुट्ठी में है, बहुत निकट है। कप्तान ने राखाल की बात पर कहा, वह सबके यहाँ खाता है, हाजरा से उसने सुना होगा। तब मैंने कहा, कोई चाहे लाख जप तप करे, यदि उसमें विषय बुद्धि है तो कहीं कुछ न होगा। और शूकर मांस खाने पर भी अगर किसी का मन ईश्वर पर है तो वह मनुष्य धन्य है। क्रमशः ईश्वर की प्राप्ति उसे होगी ही। हाजरा इतना जप तप करता है, परंतु भीतर दलाली करने की फिक्र में रहता है। तब कप्तान ने कहा, हाँ, यह बात तो ठीक है। मैंने कहा, अभी अभी तो तुमने कहा सब पुरुष राम के अंश से हुए अतएव राम है, और सब स्त्रियाँ सीता के अंश से हुई अतएव सीता है। इस तरह कहकर अब ऐसी बात कर रहे हो। कप्तान ने कहा, हाँ ठीक है, मगर आप भी तो सबको प्यार नहीं करते। मैंने कहा, आपो नारायण सभी जल है, परंतु कोई जल पिया जाता है, किसी जल से बर्तन धोए जाते हैं, कोई जल शौच के काम में आता है।
यह जो तुम्हारी बीबी और लड़की बैठी हुई देख रहा हूँ, ये साक्षात आनंदमयी है। कप्तान कहने लगा हाँ हाँ यह ठीक है। तब मेरे पैर पकड़ने के लिए हाथ बढ़ाने लगा। यह कहकर श्री रामकृष्ण हंसने लगे। अब श्री रामकृष्ण कप्तान के गुणों की बात कह रहे हैं। श्री रामकृष्ण, कप्तान में बहुत से गुण हैं। रोज नित्य कर्म करता है, स्वयं देवता की पूजा करता है, नहाते समय कितने ही मंत्र जपा करता है। कप्तान एक बहुत बड़ा कर्मी है। पूजा, जप, आरती, पाठ, ये सब नित्य कर्म हमेशा किया करता है। फिर मैं कप्तान को सुनाने लगा। मैंने कहा, पढ़कर ही तुमने सब मिट्टी में मिलाया, अब हरगिज न पढ़ना। मेरी अवस्था के संबंध में कप्तान ने कहा, यह आसमान में चक्कर मारने वाला भाव है। जीवात्मा और परमात्मा, जीवात्मा एक पक्षी है और परमात्मा आकाश, चिदाकाश। कप्तान कहता है, तुम्हारा जीवात्मा चिदाकाश में उड़ जाता है, इसीलिए समाधि होती है। हंसकर कप्तान ने बंगालियों की निंदा की। कहा, बंगाली बेवकूफ हैं, पास ही मणि है और उन लोगों ने न पहचाना। कप्तान का बाप बड़ा भक्त था, अंग्रेजों की फौज में सूबेदार था। एक हाथ से शिव की पूजा करता था और दूसरे से बंदूक चलाता था मास्टर से। परंतु बात यह है कि विषय के कामों में दिन रात फंसा रहता है। जब जाता हूँ, देखता हूँ बीवी और बच्चे घेरे रहते हैं और कभी-कभी हिसाब की बही भी लोग ले आते हैं, परंतु कभी-कभी ईश्वर की ओर मन जाता है। जैसे सन्निपात का रोगी विकारग्रस्त बना ही रहता है, परंतु कभी जब होश में आता है तब पानी पीऊंगा पानी पीऊंगा कहकर चिल्ला उठता है, पर उसे जब तक पानी दो तब तक वह फिर बेहोश हो जाता है। इसीलिए मैंने उससे कहा, तुम कर्मी हो। कप्तान ने कहा, जी मुझे तो पूजा आदि के करने में ही आनंद आता है। जीवों के लिए कर्म के सिवा और उपाय भी नहीं है। मैंने कहा, तो क्या सदा ही कर्म करते रहना होगा? मधुमक्खी तभी तक भन भन करती है जब तक वह फूल पर नहीं बैठ जाती। मधु पीते समय भन भन करना छूट जाता है। कप्तान ने कहा, आपकी तरह हम लोग पूजा और कर्म छोड़ तोड़े ही रह सकते हैं।
परंतु उसकी बात कुछ ठीक नहीं रहती। कभी तो कहता है, यह सब जड़ है, और कभी कहता है, सब चैतन्य है। पर मैं कहता हूँ, जड़ कहाँ है? सभी कुछ तो चैतन्य है। श्री रामकृष्ण मास्टर से पूर्ण की बात पूछने लगे। श्री रामकृष्ण, पूर्ण को एक बार और देख लूँ तो मेरी व्याकुलता कम हो जाए। कितना चतुर है, मेरी ओर आकर्षण भी खूब है। वह कहता है, आपको देखने के लिए मेरे हृदय में भी न जाने कैसा हुआ करता है। मास्टर से, तुम्हारे स्कूल से उसके घर वालों ने उसे निकाल लिया, इससे तुम्हारे ऊपर कुछ बात तो ना आएगी। मास्टर, अगर वे अर्थात विद्यासागर कहें तुम्हारे लिए उसको स्कूल से निकाल लेना पड़ा तो मेरे पास भी कुछ जवाब है। श्री रामकृष्ण, क्या कहोगे? मास्टर, यही कहूँगा कि साधुओं के साथ ईश्वर चिंता होती है, यह कोई बुरा कर्म नहीं। और आप लोगों ने जो पुस्तक पढ़ाने के लिए दी है उसी में है, ईश्वर को हृदय खोलकर प्यार करना चाहिए। श्री रामकृष्ण हंसने लगे। श्री रामकृष्ण, कप्तान के यहाँ छोटे नरेंद्र को मैंने बुलाया, पूछा तेरा घर कहाँ है, चल चलें। उसने कहा चलिए, परंतु डरता हुआ साथ जा रहा था कि कहीं बाप को खबर न लग जाए। सब हंसते हैं। अखिल बाबू के पड़ोसी से, क्यों जी तुम बहुत दिनों से नहीं आए, सात आठ महीने तो हुए होंगे। पड़ोसी, जी एक साल हुआ होगा। श्री रामकृष्ण, तुम्हारे साथ एक और आते थे। पड़ोसी, जी हाँ, नीलमणि बाबू। श्री रामकृष्ण, वे सब क्यों नहीं आते? एक बार उनसे आने के लिए कहना, उनसे मुलाकात करा देना। पड़ोसी के साथ के बच्चे को देखकर, यह बच्चा कौन है? पड़ोसी, यह आसाम का है। श्री रामकृष्ण, आसाम कहाँ है, किस ओर है? द्विज आशुतोष की बात करने लगे। कहा, आशुतोष के पिता उसका विवाह करने वाले हैं, परंतु उसकी इच्छा नहीं है। श्री रामकृष्ण, देखो तो उसकी इच्छा नहीं है और बलपूर्वक उसका विवाह किया जाता है। श्री रामकृष्ण एक भक्त से बड़े भाई पर भक्ति करने के लिए कह रहे हैं। कहा, बड़ा भाई पिता के समान होता है, उसका बड़ा सम्मान करना चाहिए।
श्री रामकृष्ण तथा श्री राधिका तत्व, जन्म मृत्यु तत्व। पंडित जी बैठे हुए हैं, वे उत्तर प्रदेश के हैं। श्री रामकृष्ण हंसकर मास्टर से। भागवत के ये बड़े अच्छे पंडित हैं। मास्टर और भक्तगण एक दृष्टि से पंडित जी को देख रहे हैं। श्री रामकृष्ण पंडित जी से, क्यों जी, योग माया क्या है? पंडित जी ने योग माया की एक तरह की व्याख्या की। श्री रामकृष्ण, राधिका को योग माया क्यों नहीं कहते? पंडित जी ने इस प्रश्न का उत्तर भी एक खास तरह से दिया। तब श्री रामकृष्ण ने कहा, राधिका विशुद्ध सत्व की थी, वे प्रेममयी थी। योग माया के भीतर तीनों गुण हैं, सत्व, रज और तम, परंतु राधिका के भीतर शुद्ध सत्व के सिवाय और कुछ न था। मास्टर से, नरेंद्र अब श्रीमती को बहुत मानता है। वह कहता है, सच्चिदानंद को प्यार करने की शिक्षा अगर किसी को लेनी है तो राधिका से लेनी चाहिए। सच्चिदानंद ने स्वयं ही अपना रसास्वादन करने के लिए राधिका की सृष्टि की थी। राधिका सच्चिदानंद कृष्ण के अंग से निकली थी। आधार सच्चिदानंद कृष्ण ही है और श्रीमती के रूप में स्वयं ही आधेय है। अपना रसास्वादन करने के लिए, अर्थात सच्चिदानंद को प्यार करके आनंद संभोग करने के लिए। इसीलिए वैष्णवों के ग्रंथ में है, राधा ने जन्म ग्रहण के बाद आंखें नहीं खोली थी। यह भाव था कि इन आंखों से और किसे देखूं। राधिका को देखने के लिए यशोदा जब कृष्ण को गोद में लेकर गई थी, तब उन्होंने कृष्ण को देखने के लिए आंखें खोली थी। कृष्ण ने क्रीड़ा के बहाने राधिका के आंखों पर हाथ फेरा था। नए आए हुए आसाम के लड़के से, तूने देखा है छोटा सा बच्चा दूसरों की आंखों पर हाथ फेरता है। पंडित जी विदा होने लगे। पंडित जी, मैं घर जाऊंगा। श्री रामकृष्ण सस्नेह, कुछ प्राप्त हुआ? पंडित जी, भाव गिरा हुआ है, रोजगार नहीं चलता। कुछ देर बाद श्री रामकृष्ण को प्रणाम करके पंडित जी विदा हुए। श्री रामकृष्ण मास्टर से, देखो विषयी लोगों और बच्चों में कितना अंतर है। यह पंडित दिन रात रुपया रुपया कर रहा है, पेट के लिए कलकत्ता आया हुआ है, नहीं तो घर के आदमियों को भोजन नहीं मिलता। इसीलिए इसके उसके दरवाजे दौड़ना पड़ता है। मन को एकाग्र करके ईश्वर की चिंता कब करे? परंतु लड़कों में कामिनी और कांचन नहीं है।
इच्छा करने से ये ईश्वर पर मन लगा सकते हैं। लड़के विषयी मनुष्यों का संग पसंद भी नहीं करते। राखाल कहता था, विषयी आदमी को आते हुए देखकर भय होता है। मुझे जब पहले पहल यह अवस्था हुई, तब विषयी आदमी को आते हुए देखकर कमरे का दरवाज़ा बंद कर लेता था। कामारपुकुर में श्री राम मल्लिक को इतना मैं प्यार करता था, परंतु जब वह यहाँ आया, तब उसे छू भी न सका। श्री राम से बचपन में बड़ा मेल था। दिन रात हम दोनों एक साथ रहते थे, एक साथ सोते थे। तब सोलह सत्रह साल की उम्र थी। लोग कहते थे, इनमें से अगर एक औरत होता तो साथ ही विवाह भी हो जाता। उसके घर में हम दोनों खेलते थे। उस समय की सब बातें याद आ रही हैं। उनके संबंधी पालकी पर चढ़कर आया करते थे। कहार हिंजोड़ा हिंजोड़ा कहा करते थे। श्री राम को देखने के लिए कितनी ही बार मैंने बुला भेजा। अब चाणक में उसने दुकान खोली है। उस दिन आया था। यहाँ दो दिन रहा था। श्री राम ने कहा, मेरे तो लड़के बाले नहीं हुए, भतीजे को पालकर आदमी कर रहा था, वहाँ भी गुजर गया। कहते ही कहते श्री राम ने लंबी सांस छोड़ी, आँखों में पानी भराया, भतीजे के लिए दुख करने लगा। फिर उसने कहा, लड़का नहीं हुआ था, इसलिए स्त्री का पूरा प्यार उसी भतीजे पर पड़ा था। अब वह शोक से अधीर हो रही है। मैं उसे बहुत समझाता हूँ, पगली, अब शोक करने से क्या होगा? तू वाराणसी जाएगी? अपनी स्त्री को वह पागल कहता था। भतीजे के लिए दुख करने से वह एकदम डाइल्यूट हो गया, गल गया। मैं उसे छू नहीं सका। देखा, उसमें कोई मादा तत्व नहीं है। श्री रामकृष्ण शोक के संबंध में यही सब बातें कह रहे थे। इधर कमरे के उत्तर ओर वाले दरवाजे के पास वहाँ शोक विह्वल ब्राह्मणी खड़ी हुई है। ब्राह्मणी विधवा है। उसके एकमात्र लड़की थी। उसका विवाह बहुत बड़े घराने में हुआ था। उस लड़की के पति राजा की उपाधि पाए हुए हैं। कलकत्ते में रहते हैं, जमींदार है। लड़की जब अपने मायके आती थी, तब साथ सशस्त्र सिपाही पालकी के आगे पीछे लगे हुए आते थे। माता की छाती उस समय गज भर की हो जाती थी। वह इकलौती लड़की कुछ दिन हुए गुजर गई है।
ब्राह्मणी खड़ी हुई भतीजे के वियोग से राम मल्लिक की क्या दशा थी सुन रही थी। कई दिनों से वह लगातार बाग बाजार से पागल की तरह श्री रामकृष्ण के पास दौड़ी हुई आती थी, इसलिए कि अगर कोई उपाय हो जाए, अगर वे इस दुर्जेय शोक के निराकरण की कोई व्यवस्था कर दें। श्री रामकृष्ण फिर बातचीत करने लगे ब्राह्मणी और भक्तों से। एक आदमी यहाँ आया था। कुछ देर बैठने के बाद कहा, जाऊं जरा बच्चे का चांद मुख भी देखूं। तब मुझसे नहीं रहा गया। मैंने कहा, क्या कहा रे, उठ यहाँ से। ईश्वर के चांद मुख से बढ़कर बच्चे का चांद मुख। मास्टर से। बात यह है कि ईश्वर ही सत्य है और सब अनित्य। जीव, जगत, घर द्वार, लड़के बच्चे, यह सब बाजीगर का इंद्रजाल है। बाजीगर डंडे से ढोल पीटता है और कहता है, देख तमाशा मेरा, तू देख तमाशा मेरा। बस ढक्कन खोला नहीं कि कुछ पक्षी उसमें से निकलकर आकाश में उड़ गए। परंतु बाजीगर ही सत्य है और सब अनित्य। अभी है, थोड़ी देर में गायब। कैलाश में शिव बैठे हुए थे, पास ही नंदी थे। उसी समय एक बहुत बड़ा शब्द हुआ। नंदी ने पूछा, भगवान यह कैसी आवाज है? शिव ने कहा, रावण पैदा हुआ है, यह उसी की आवाज है। कुछ देर बाद फिर एक आवाज आई। नंदी ने पूछा, यह कैसी आवाज है? शिव ने हंसकर कहा, यह रावण मारा गया। जन्म और मृत्यु यह सब इंद्रजाल सा है, अभी है अभी गायब। ईश्वर ही सत्य है और सब अनित्य। पानी ही सत्य है, पानी के बुलबुले अभी हैं अभी नहीं। बुलबुले पानी में ही मिल जाते हैं। जिस जल से उनकी उत्पत्ति होती है उसी जल में अंत में वे लीन भी हो जाते हैं। ईश्वर महासमुद्र है, जीव बुलबुले उसी में पैदा होते हैं, उसी में लीन हो जाते हैं। लड़के बच्चे एक बड़े बुलबुले के साथ मिले हुए कई छोटे छोटे बुलबुले हैं। ईश्वर ही सत्य है। उन पर कैसे भक्ति हो, उन्हें किस तरह प्राप्त किया जाए, इस समय यही चेष्टा करो। शोक करने से क्या होगा? सब चुप है। ब्राह्मणी ने कहा, तो अब मैं जाऊं? श्री रामकृष्ण ब्राह्मणी से सस्नेह, तुम इस समय जाओगी, धूप बहुत तेज है। क्यों इन लोगों के साथ गाड़ी पर जाना?
आज जेठ की संक्रांति है। दिन के तीन चार बजे का समय होगा। गर्मी बड़े ज़ोर की पड़ रही है। एक भक्त श्री रामकृष्ण के लिए चंदन का एक नया पंखा लाए हैं। श्री रामकृष्ण पंखा पाकर बड़े प्रसन्न हुए। कहा, वाह वाह, ओम तत्सत काली। यह कहकर पहले देवताओं को पंखा झलने लगे, फिर मास्टर से कह रहे हैं, देखो कैसी हवा आती है। मास्टर भी प्रसन्न होकर देख रहे हैं। दास मैं, अवतारवाद। बच्चे को साथ लेकर कप्तान आए हैं। श्री रामकृष्ण ने किशोरी से कहा, इन्हें सब दिखा लाओ, ठाकुर बाड़ी आदि। श्री रामकृष्ण कप्तान से बातचीत कर रहे हैं। मास्टर, द्विज आदि भक्त ज़मीन पर बैठे हुए हैं। दमदम के मास्टर भी आए हैं। श्री रामकृष्ण छोटे तखत पर उत्तर की ओर मुँह किए बैठे हैं। कप्तान से उन्होंने तखत के एक ओर अपने सामने बैठने के लिए कहा, श्री रामकृष्ण, इन लोगों से तुम्हारी बातें कह रहा था। तुम में कितनी भक्ति है, कितनी पूजा करते हो, कितने प्रकार से आरती करते हो, यह सब बतला रहा था। कप्तान लज्जित होकर, मैं क्या पूजा और आरती करूँगा, मैं क्या हूँ? श्री रामकृष्ण, जो मैं कामिनी और कांचन में पड़ा हुआ है, उसी मैं में दोष है। मैं ईश्वर का दास हूँ, इस मैं में दोष नहीं, और बालक का मैं। बालक किसी गुण के वश नहीं है, अभी लड़ाई कर रहा है। देखते देखते मेल हो गया, कितने ही यत्न से अभी अभी खेलने का घरौंदा बनाया, फिर बात की बात में उसे बिगाड़ डाला। दास मैं और बच्चे के मैं में दोष नहीं है, यह मैं मैं में नहीं गिना जाता, जैसे मिश्री मिठाई में नहीं गिनी जाती। दूसरी मिठाई से बीमारी फैलती है, परंतु मिश्री अम्ल नाश करती है। जैसे ओमकार की गणना शब्दों में नहीं है। इस अहम से ही सच्चिदानंद को प्यार किया जाता है। अहम जाने का है ही नहीं, इसीलिए दास मैं और भक्त का मैं है। नहीं तो आदमी क्या लेकर रहे। गोपियों का प्रेम कितना गहरा था। कप्तान से, तुम गोपियों की बात कुछ कहो, तुम इतना भागवत पढ़ते हो। कप्तान, श्री कृष्ण वृंदावन में थे, कोई ऐश्वर्य नहीं था, तो भी गोपियाँ उन्हें प्राणों से अधिक प्यार करती थी। इसीलिए श्री कृष्ण ने कहा था, मैं कैसे उनका ऋण शोध करूँगा, जिन गोपियों ने मुझे सब कुछ समर्पित कर दिया है, देह, मन, चित्त।
श्री रामकृष्ण को भावावेश हो रहा है। गोविंद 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 कहकर भावाविष्ट हो रहे हैं। प्रायः बाह्य ज्ञान शून्य है। कप्तान विस्मयावेश में धन्य है धन्य है कह रहे हैं। कप्तान तथा अन्य भक्तगण श्री रामकृष्ण की यह अद्भुत प्रेमावस्था देख रहे हैं। जब तक वे प्राकृत दशा में न आ जाएँ, तब तक वे चुपचाप एक दृष्टि से देख रहे हैं। श्री रामकृष्ण। इसके बाद कप्तान, वे योगियों के लिए भी अगम्य है। योगी भी अगम्यम आपकी तरह योगियों के लिए भी अगम्य है। गोपियों के लिए गम्य है। योगियों ने वर्षों तक योग साधना करके जिन्हें नहीं पाया, गोपियों ने अनायास ही उन्हें प्राप्त कर लिया। श्री रामकृष्ण, सहास्य। गोपियों के पास भोजन, पान, हंसना, रोना, क्रीड़ा, कौतुक, यह सब हो चुका। एक भक्त ने कहा श्रीयुत बंकिम ने कृष्ण चरित्र लिखा है। श्री रामकृष्ण। बंकिम कृष्ण को मानता है, श्रीमती को नहीं मानता। कप्तान, वे शायद श्री कृष्ण लीला नहीं मानते। श्री रामकृष्ण, सुना वह कहता है, काम आदि की ज़रूरत है। दमदम के मास्टर, नवजीवन में बंकिम ने लिखा है, धर्म की आवश्यकता शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक प्रवृत्तियों की स्फूर्ति के लिए है। कप्तान, कामादि की आवश्यकता है, यह कहते हैं, फिर भी लीला नहीं मानते। ईश्वर मनुष्य के रूप में वृंदावन में आए थे, पर राधा और कृष्ण की लीला हुई थी, यह नहीं मानते। श्री रामकृष्ण, सहास्य, ये सब बातें संवाद पत्रों में नहीं है, फिर किस तरह मान ली जाएँ? एक ने अपने मित्र से आकर कहा, देखो जी, कल उस मोहल्ले से मैं जा रहा था, उसी समय देखा, वह मकान भरभरा कर गिर गया। मित्र ने कहा, जरा ठहरो, अखबार देखूँ। घर के भरभरा कर घिरने की बात अखबार में तो कहीं कुछ न थी। तब उस आदमी ने कहा, क्यों जी, अखबार में तो कहीं कुछ नहीं लिखा, तुम्हारा कहना सच नहीं दिखता। उस आदमी ने कहा, मैं स्वयं देखकर आ रहा हूँ। उसने कहा, यह हो सकता है, परंतु अखबार में यह बात नहीं लिखी, इसलिए लाचार होकर मुझे इस पर विश्वास नहीं आता।
ईश्वर आदमी होकर लीला करते हैं, यह बात कैसे वे लोग मानेंगे? यह बात उनके अंग्रेज़ी शिक्षा के घेरे में नहीं है जो। पूर्ण अवतार का समझाना बहुत मुश्किल है। क्यों जी? साढ़े तीन हाथ के भीतर अनंत का समा जाना। कप्तान, कृष्णस्तु भगवान स्वयं कहते समय पूर्ण और अंश इस तरह कहना पड़ता है। श्री रामकृष्ण, पूर्ण और अंश जैसे अग्नि और उसका स्फुलिंग अवतार भक्तों के लिए है, ज्ञानी के लिए नहीं। अध्यात्म रामायण में है, हे राम, तुम ही व्याप्य हो, तुम ही व्यापक हो। वाच्यवाचक भेदेन त्वमेव परमेश्वर। कप्तान, वाच्यवाचक अर्थात व्याप्य व्यापक। श्री रामकृष्ण, व्यापक अर्थात जैसे एक छोटा सा रूप, जैसे अवतार आदमी का रूप धारण करते हैं। सब बैठे हुए हैं। कप्तान और भक्तों के साथ श्री रामकृष्ण बातचीत कर रहे हैं। इसी समय ब्राह्म समाज के जय गोपाल सेन और त्रैलोक्य आए। प्रणाम करके उन्होंने आसन ग्रहण किया। श्री रामकृष्ण हँसते हुए त्रैलोक्य की ओर देखकर बातचीत कर रहे हैं। श्री रामकृष्ण, अहंकार है, इसीलिए तो ईश्वर के दर्शन नहीं होते। ईश्वर के घर के दरवाजे के रास्ते में अहंकार रूपी ठूठ पड़ा हुआ है। इस ठूठ के उस पार गए बिना कमरे में प्रवेश नहीं किया जा सकता। एक आदमी प्रेत सिद्ध हो गया था। सिद्ध होकर उसने पुकारा नहीं कि भूत आ गया। आकर कहा, बतलाओ, कौन सा काम करना होगा? अगर नहीं कह सकोगे तो तुम्हारी गर्दन मरोड़ दूँगा। उस आदमी ने जितने काम थे एक एक करके सब करा लिए। फिर उसे कोई नया काम नहीं सूझता था। प्रेत ने कहा, अब तुम्हारी गर्दन मरोड़ता हूँ। उसने कहा, जरा ठहरो, अभी आया। इतना कहकर वह अपने गुरु के पास गया और उनसे कहा, महाराज, मैं बड़ी विपत्ति में हूँ। और सब हाल कह सुनाया। तब गुरु ने कहा, तू एक काम कर, उसे एक छल्लेदार बाल सीधा करने के लिए दे। प्रेत दिन रात वही काम करने लगा, पर छल्लेदार बाल भी कभी सीधा होता है, ज्यों का त्यों टेढ़ा बना रहता है। इसी तरह अहंकार भी देखते ही देखते गया और देखते ही देखते फिर आ गया। अहंकार का त्याग हुए बिना ईश्वर की कृपा नहीं होती। जिस मकान में कोई कामकाज, ब्राह्मण भोजन, विवाह आदि रहता है, तो जब तक भंडार में कोई भंडारी बना रहता है, तब तक मालिक का चक्कर उधर नहीं लगता। पर जब भंडारी स्वयं भंडार छोड़कर चला जाता है, तब मालिक उस भंडार घर में ताला लगा देता है और उसका इंतज़ाम खुद करने लगता है। ईश्वर मानो बच्चे के वली, बच्चा अपनी जायदाद खुद नहीं संभाल सकता। राजा उसका भार लेता है। अहंकार के गए बिना ईश्वर भार नहीं लेते।
वैकुंठ में श्री लक्ष्मी और नारायण बैठे हुए थे। एकाएक नारायण उठकर खड़े हो गए। श्री लक्ष्मी चरण सेवा कर रही थी। उन्होंने पूछा, महाराज, कहाँ चले? नारायण ने कहा, मेरा एक भक्त बड़ी विपत्ति में पड़ गया है, उसकी ही रक्षा के लिए जा रहा हूँ। यह कहकर नारायण चले गए, परंतु उसी समय फिर आ गए। लक्ष्मी ने पूछा, भगवान, इतनी जल्दी कैसे आ गए? नारायण ने हंसकर कहा, प्रेम से विह्वल वह भक्त रास्ते से चला जा रहा था। रास्ते में धोबियों ने सूखने के लिए कपड़े फैलाए थे। वह भक्त उन कपड़ों के ऊपर से जा रहा था। यह देखकर लाठी लेकर धोबी लोग मारने के लिए चले, इसीलिए मैं गया था। श्री लक्ष्मी ने पूछा तो इतनी जल्दी फिर कैसे आ गए? नारायण ने हँसते हुए कहा, जाकर मैंने देखा, उस भक्त ने धोबियों को मारने के लिए खुद ही पत्थर उठा लिया है। सब हँसते हैं, इसीलिए मैं फिर नहीं गया। केशव सेन से मैंने कहा था, अहम का त्याग करना होगा। इस पर केशव ने कहा तो महाराज, दल फिर कैसे रह सकता है? मैंने कहा, यह तुम्हारी कैसी बुद्धि है? तुम कच्चे मैं का त्याग करो, जो मैं कामिनी और कांचन की ओर ले जाता है। परंतु मैं पक्के मैं, भक्त के मैं, दास के मैं का त्याग करने के लिए नहीं कहता। मैं ईश्वर का दास हूँ, ईश्वर की संतान हूँ, इसका नाम है पक्का मैं, इसमें कोई दोष नहीं। त्रैलोक्य, अहंकार का जाना बहुत कठिन है। लोग सोचते हैं अहंकार मुझमें नहीं है। श्री रामकृष्ण, कहीं अहंकार न हो जाए, इसलिए गौरी मैं का प्रयोग ही नहीं करता था। ये कहता था, मैं भी उसकी देखा देखी ये कहने लगा, मैंने खाया है, यह न कहकर कहता था इसने खाया है। यह देखकर एक दिन मथुर बाबू ने कहा, यह क्या है बाबा, तुम ऐसा क्यों कहते हो? यह सब उन लोगों को कहने दो, उनमें अहंकार है।
तुम्हारे कुछ अहंकार थोड़े ही है, तुम्हें इस तरह बोलने की कोई ज़रूरत नहीं। केशव से मैंने कहा, मैं जाने का तो है ही नहीं, अतएव उसे दास भाव से पड़ा रहने दो, जैसे दास पड़ा रहता है। प्रहलाद दो भावों से रहते थे, कभी सोहम का अनुभव करते थे, तुम ही मैं हो, मैं ही तुम हूँ। फिर जब अहम बुद्धि आती थी तब देखते थे मैं दास हूँ, तुम प्रभु हो। एक बार पक्का सोहम अगर हो गया तो फिर दास भाव से रहना आसान हो जाता है। मैं तुम्हारा दास हूँ इस भाव से। कप्तान से। ब्रह्म ज्ञान होने पर कुछ लक्षणों से समझ में आ जाता है। श्रीमद् भागवत में ज्ञानी की चार अवस्थाओं की बातें लिखी है। पहली बालवत, दूसरी जड़वत, तीसरी उन्मत्तवत, चौथी पिशाचवत। पांच साल के लड़के उसके जैसी अवस्था हो जाती है। फिर कभी वह पागल की तरह व्यवहार करता है, कभी जड़ की तरह रहता है। इस अवस्था में वह कर्म नहीं कर सकता, कर्म छूट जाते हैं। परंतु अगर कहो कि जनक आदि ने तो कर्म किया था, तो असल बात यह है कि उस समय के आदमी कर्मचारियों पर भार देकर निश्चिंत रहते थे और उस समय में आदमी बड़े विश्वासी होते थे।
श्री रामकृष्ण कर्म त्याग की बातें करने लगे और जिनकी काम पर आसक्ति है उन्हें अनासक्त होकर कर्म करने का उपदेश देने लगे। श्री रामकृष्ण, ज्ञान के होने पर मनुष्य अधिक कर्म नहीं कर सकता। त्रैलोक्य, क्यों? पवहारी बाबा इतने योगी तो हैं, परंतु लोगों के झगड़े और विवादों का फैसला कर दिया करते हैं, यहाँ तक कि मुकदमे का भी फैसला कर देते हैं। श्री रामकृष्ण, हाँ, यह ठीक है। दुर्गाचरण डॉक्टर इतना शराबी तो है, परंतु काम के समय उसके होश दुरुस्त ही रहते हैं। चिकित्सा के समय किसी तरह की भूल नहीं होने पाती। भक्ति प्राप्त करके कर्म किया जाए तो कोई दोष नहीं होता, परंतु है यह बड़ी कठिन बात, बड़ी तपस्या चाहिए। ईश्वर ही सब कुछ कर रहे हैं। मैं यंत्र स्वरूप हूँ। काली मंदिर के सामने सिख लोग कह रहे थे, ईश्वर दयामय है। मैंने पूछा, दया किन पर करते हैं? सिखों ने कहा, महाराज, हम सब पर उनकी दया है। मैंने कहा, सब उनके लड़के हैं, तो लड़कों पर फिर दया कैसी?
वे अपने लड़कों की देखरेख कर रहे हैं। वे नहीं देखेंगे तो क्या अड़ोसी पड़ोसी आकर देखेंगे? अच्छा देखो, जो लोग ईश्वर को दयामय कहते हैं, वे यह नहीं समझते कि वे किसी दूसरे के लड़के नहीं, ईश्वर की ही संतान है। कप्तान, जी हाँ ठीक है, पर वे ईश्वर को अपना नहीं मानते। श्री रामकृष्ण तो क्या हम ईश्वर को दयामय न कहें? अवश्य कहना चाहिए, जब तक हम साधना की अवस्था में हैं। उन्हें प्राप्त कर लेने पर अपने माँ बाप पर जो भाव रहता है, वही उन पर भी हो जाता है। जब तक ईश्वर लाभ नहीं होता, तब तक जान पड़ता है हम बहुत दूर के आदमी हैं, दूसरे के बच्चे हैं। साधना की अवस्था में उनसे सब कुछ कहना चाहिए। हाजरा ने एक दिन नरेंद्र से कहा था, ईश्वर अनंत है, उनका ऐश्वर्य अनंत है। वे क्या कभी संदेश और केले खाने लगेंगे या गाना सुनेंगे? यह सब मन की भूल है। सुनते ही नरेंद्र मानो दस हाथ धस गया। तब मैंने हाजरा से कहा, तुम कैसे पाजी हो? अगर बाल भक्तों से ऐसी बात कहोगे तो वे ठहरेंगे कहाँ? भक्ति के जाने पर आदमी फिर क्या लेकर रहे? उनका ऐश्वर्य अनंत है, फिर भी वे भक्ताधीन है। बड़े आदमी का दरवान बाबुओं की सभा में एक और खड़ा हुआ है। हाथ में एक चीज़ है, कपड़े से ढकी हुई। वहाँ बड़े संकोच भाव से खड़ा हुआ है। बाबू ने पूछा, क्यों दरवान, तुम्हारे हाथ में क्या है? दरवान ने संकोच के साथ एक शरीफा निकालकर बाबू के सामने रखा। उसकी इच्छा थी कि बाबू उसे खाए। दरवान का भक्ति भाव देखकर बाबू ने शरीफा बड़े आदर के साथ ले लिया और कहा, वाह, बड़ा अच्छा शरीफा है। तुम कहाँ से इतना कष्ट करके इसे लाए? वे भक्ताधीन है। दुर्योधन ने इतनी खातिर की और कहा, महाराज, यही जलपान कीजिए। परंतु श्री ठाकुर जी विदुर की कुटी पर चले गए। वे भक्त वत्सल हैं। विदुर का शाकान्न बड़े प्रेम से अमृत समझकर खाया। श्री रामकृष्ण। पूर्ण ज्ञानी का एक लक्षण और है, पिशाचवत। न खाने पीने का विचार है, न शुचिता, न अशुचिता का। पूर्ण ज्ञानी और पूर्ण मूर्ख दोनों के बाहरी लक्षण एक ही तरह के हैं। पूर्ण ज्ञानी को देखो, गंगा नहाकर कभी मंत्र जपता ही नहीं। ठाकुर पूजा करते समय सब फूल एक साथ ठाकुर जी के पैरों पर चढ़ा दिए और चला आया। कोई तंत्र मंत्र नहीं जपा।
जितने दिन संसार में भोग करने की इच्छा रहती है, उतने दिनों तक मनुष्य कर्मों का त्याग नहीं कर सकता। जब तक भोग की आशा है, तब तक कर्म है। एक पक्षी जहाज़ के मस्तूल पर अन्य मनस्क बैठा था। जहाज़ गंगा गर्भ में था। धीरे धीरे महासमुद्र में आ गया। तब पक्षी को होश आया। उसने चारों ओर देखा। कहीं भी किनारा दिखलाई नहीं पड़ता था। तब किनारे की खोज करने के लिए वह उत्तर की ओर उड़ा। बहुत दूर जाकर थक गया। फिर भी किनारा उसे नहीं मिला। तब क्या करे? लौटकर फिर मस्तूल पर आकर बैठा। कुछ देर के बाद वह पक्षी फिर उड़ा। इस बार पूर्व की ओर गया। उस तरफ़ भी उसे कहीं छोर न मिला। चारों ओर समुद्र ही समुद्र था। तब बहुत ही थककर फिर जहाज़ के मस्तूल पर आ बैठा। फिर कुछ विश्राम करके दक्षिण ओर गया, पश्चिम ओर गया, पर उसने देखा कि कहीं और छोर ही नहीं है। तब लौटकर वहाँ फिर उसी मस्तूल पर बैठ गया। इसके बाद फिर नहीं उड़ा, निश्चेष्ट होकर बैठा रहा। तब मन में किसी प्रकार की चंचलता या अशांति नहीं रही, निश्चिंत हो गया, फिर कोई चेष्टा भी नहीं रही। कप्तान, वाह, कैसा दृष्टांत है। श्री रामकृष्ण, संसारी आदमी सुख के लिए जब चारों ओर भटके फिरते हैं और नहीं पाते तो अंत में थक जाते हैं। जब कामिनी और कांचन पर आसक्त होकर केवल दुख ही दुख उनके हाथ लगता है, तभी उनमें वैराग्य आता है, तभी त्याग का भाव पैदा होता है। बहुत तेरे ऐसे हैं जो बिना भोग किए त्याग नहीं कर सकते। कोटिचक और बहुदक ये दो होते हैं। साधकों में भी बहुत तेरे ऐसे हैं जो अनेक तीर्थों की यात्रा किया करते हैं, एक जगह पर स्थिर होकर नहीं बैठ सकते। बहुत से तीर्थों का उदक अर्थात पानी पीते हैं। जब घूमते हुए उनका क्षोभ मिट जाता है, तब किसी एक जगह कुटी बनाकर स्थिर हो जाते हैं और निश्चिंत तथा चेष्टा शून्य होकर परमात्मा का चिंतन किया करते हैं। परंतु संसार में कोई भोग भी क्या करेगा? कामिनी और कांचन का भोग, वहाँ तो क्षणिक आनंद है, अभी है अभी नहीं। प्रायः मेघ छाए रहते हैं, वर्षा लगी हुई है, सूर्य नहीं दिख पड़ता। दुख का भाग ही अधिक है। कामिनी कांचन रूपी मेघ सूर्य को देखने नहीं देता। कोई कोई मुझसे पूछते हैं, महाराज, ईश्वर ने क्यों इस तरह के संसार की सृष्टि की? हम लोगों के लिए क्या कोई उपाय नहीं है?
उपाय, व्याकुलता, त्याग। श्री रामकृष्ण। मैं कहता हूँ, उपाय है क्यों नहीं? उनकी शरण में जाओ और व्याकुल होकर प्रार्थना करो, ताकि अनुकूल वायु चलने लगे, जिससे शुभ योग आ जाए। व्याकुल होकर पुकारोगे तो वे अवश्य सुनेंगे। एक के लड़के का अब तब हो रहा था। वह आदमी व्याकुल होकर इधर उधर उपाय पूछता फिरता था। एक ने कहा, तुम अगर एक उपाय कर सको तो लड़का अच्छा हो जाएगा। अगर स्वाति नक्षत्र का पानी मुर्दे की खोपड़ी पर गिरे और उसी में रुक जाए, फिर अगर एक मेंढक उस पानी को पीने के लिए बढ़े और सांप उसे खदेड़े खदेड़ कर पकड़ते समय मेंढक उछलकर उस खोपड़ी को पार कर जाए और सांप का विष उसी खोपड़ी में गिर जाए और वहाँ विषैला पानी अगर रोगी को थोड़ा सा पिला सको तो वह अच्छा हो सकता है। वह आदमी उसी समय स्वाति नक्षत्र में उस दवा की तलाश के लिए निकला। उसी समय पानी बरसना शुरू हो गया। तब वह व्याकुल होकर ईश्वर से कहने लगा, भगवान, अब मुर्दे की खोपड़ी भी कहीं से ला दो। खोजते हुए उसे मुर्दे की खोपड़ी भी मिल गई। उसमें स्वाति नक्षत्र का पानी भी पड़ा हुआ था। तब वह प्रार्थना करने लगा और कहने लगा, जय हो तुम्हारी भगवान, अब और जो कुछ रह गया है वह भी सब जुटा दो, मेंढक और सांप। उसकी जैसी व्याकुलता थी वैसी ही शीघ्रता से सब सामान भी इकट्ठे होते गए। देखते ही देखते एक सांप मेंढक का पीछा करते हुए आने लगा और काटते समय उसका विष भी उसी खोपड़ी में गिर गया। ईश्वर की शरण में जाकर उन्हें व्याकुल होकर पुकारने पर वे उस पुकार पर अवश्य ही ध्यान देंगे। सब सुयोग वे स्वयं जुटा देंगे। कप्तान, कैसा सुंदर दृष्टांत है। श्री रामकृष्ण, हाँ, वे स्वयं सब सुयोग जुटा देते हैं। कभी ऐसा भी होता है कि विवाह नहीं हुआ, सब मन ईश्वर पर चला गया। कभी यह होता है कि भाई रोजगार करते हैं या एक लड़का तैयार हो जाता है तो फिर उस व्यक्ति को स्वयं संसार का काम नहीं संभालना पड़ता। तब वह अनायास ही सोलह आना मन ईश्वर को समर्पित कर सकता है। परंतु बात यह है कि कामिनी और कांचन का त्याग हुए बिना कहीं कुछ नहीं होता। त्याग होने पर ही अज्ञान और अविद्या का नाश होता है।
आतशी शीशे पर सूर्य की किरणों के पड़ने पर जितनी चीज़ें जल जाती हैं, परंतु कमरे के भीतर छाया है, वहाँ आतशी शीशे के ले जाने पर यह बात नहीं होती। घर छोड़कर बाहर निकलकर खड़े होना चाहिए। परंतु ज्ञान लाभ के बाद कोई कोई संसार में रहते भी हैं। वे घर और बाहर दोनों देखते हैं। ज्ञान का प्रकाश संसार पर पड़ता है, इसीलिए वे भला बुरा, नित्य अनित्य सब उसके प्रकाश में देख सकते हैं। जो अज्ञानी हैं, ईश्वर को नहीं मानते और संसार में रहते हैं, उनका रहना मिट्टी के घरों में ही रहने के समान है। क्षीण प्रकाश से वे घर का भीतरी हिस्सा ही देखते हैं, परंतु जिन्होंने ज्ञान लाभ कर लिया है, ईश्वर को जान लिया है और फिर संसार में रहते हैं, वे मानो शीशे के मकान में रहते हैं। वे घर के भीतर भी देखते हैं और बाहर भी। ज्ञान सूर्य का प्रकाश घर के भीतर खूब प्रवेश करता है। वह आदमी घर के भीतर की चीजें बहुत ही स्पष्ट देखता है। कौन सी चीज अच्छी है, कौन बुरी, क्या नित्य है और क्या अनित्य, यह सब वह स्पष्ट रीति से देख लेता है। ईश्वर ही करता है और सब उनके यंत्र की तरह है। इसीलिए ज्ञानी के लिए अहंकार करने की जगह नहीं है। जिसने महिम्नस्तव लिखा था उसे अहंकार हो गया था। शिव के नंदी बैल ने जब दांत दिखलाए तब उसका अहंकार गया था। उसने देखा एक एक दांत उसके स्तव का एक एक मंत्र था। इसका अर्थ क्या है जानते हो? ये सब मंत्र अनादिकाल से है, तुमने इनका उद्धार मात्र किया है। गुरुआई करना अच्छा नहीं। ईश्वर का आदेश पाए बिना कोई आचार्य नहीं हो सकता। जो स्वयं कहता है मैं गुरु हूँ, उसकी बुद्धि में नीचता है। तराजू तुमने देखा है ना, जिधर हल्का होता है उधर ही का पलड़ा उठ जाता है। जो आदमी खुद ऊंचा होना चाहता है वहां हल्का है। सभी गुरु बनना चाहते हैं, शिष्य कहीं खोजने पर भी नहीं मिलता। त्रैलोक्य छोटे तखत के उत्तर ओर बैठे हुए हैं। त्रैलोक्य गाना गाएंगे। श्री रामकृष्ण कह रहे हैं, वाह, तुम्हारा गाना कितना सुंदर होता है। त्रैलोक्य तानपुरा लेकर गा रहे हैं गाना, तुमसे हमने दिल लगाया, जो कुछ है सो तू ही है। दूसरा गीत, तुम मेरे सर्वस्व हो, प्राणाधार हो, सार वस्तु के सार भाग हो। गाना सुनकर श्री रामकृष्ण भाव में मग्न हो रहे हैं, कह रहे हैं, वाह, तुम ही सब कुछ हो, वाह।
गाना समाप्त हो गया। छह बज गए। श्री रामकृष्ण हाथ मुँह धोने के लिए झाऊ तल्ले की ओर जा रहे हैं। साथ में मास्टर हैं। श्री रामकृष्ण हंस हंस कर बातें करते हुए जा रहे हैं। एकाएक मास्टर से पूछा, क्यों जी, तुम लोगों ने खाया नहीं और उन लोगों ने भी नहीं खाया? आज संध्या के बाद श्री रामकृष्ण ने कलकत्ता जाने का सोचा है। झाऊ तल्ले से लौटते समय मास्टर से कह रहे हैं, परंतु किसकी गाड़ी में जाऊँ? शाम हो गई। श्री रामकृष्ण के कमरे में दिया जलाया गया और धूना दिया जा रहा है। काली मंदिर में सब जगह दिए जल गए। शहनाई बज रही है। मंदिरों में आरती होगी। तखत पर बैठे हुए श्री रामकृष्ण नाम कीर्तन करके माँ का ध्यान कर रहे हैं। आरती हो गई। कुछ देर बाद कमरे में श्री रामकृष्ण इधर उधर टहल रहे हैं। बीच बीच में भक्तों के साथ बातचीत कर रहे हैं और कलकत्ता जाने के लिए मास्टर से परामर्श कर रहे हैं। इतने में ही नरेंद्र आए। साथ शरत तथा और भी दो एक लड़के थे। उन लोगों ने आते ही भूमिष्ठ हो श्री रामकृष्ण को प्रणाम किया। नरेंद्र को देखकर श्री रामकृष्ण का स्नेह उमड़ चला। जिस तरह छोटे बच्चे को प्यार किया जाता है, श्री रामकृष्ण नरेंद्र के मुख पर हाथ फेरकर उसी तरह प्यार करने लगे। स्नेहपूर्ण स्वरों में कहा, तू आ गया? कमरे के भीतर श्री रामकृष्ण पश्चिम की ओर मुंह करके खड़े हुए हैं। नरेंद्र तथा अन्य लड़के श्री रामकृष्ण को प्रणाम करके पूर्व की ओर मुंह करके उनके सामने वार्तालाप कर रहे हैं। श्री रामकृष्ण मास्टर की ओर मुंह फेर कर कह रहे हैं, नरेंद्र आया है तो अब कैसे जाना होगा? आदमी भेजकर उसे बुला लिया है, अब कैसे जाना होगा? तुम क्या कहते हो? मास्टर, जैसी आपकी आज्ञा, चाहे तो आज रहने दिया जाए। श्री रामकृष्ण अच्छा कल चला जाएगा, नाव से या गाड़ी से? दूसरे भक्तों से, तुम आज जाओ, रात हो गई है। भक्त एक एक करके प्रणाम कर विदा हुए।